नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY IAS की एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा Seoul Forest Declaration के बारे में। देखिए दोस्तों, इस टॉपिक से रिलेटेड या फिर इस पूरी न्यूज़ से रिलेटेड जितनी भी बातें आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ मैं आज की इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा क्योंकि एक काफ़ी इंटरेस्टिंग ये टॉपिक भी है, इससे आपको काफ़ी कुछ पता लगेगा। ओके, और एक और बात आपको बता दूं कि कहीं ना कहीं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई ना कोई सवाल इसके इंटरकनेक्शन के साथ आप लोग को ज़रूर देखने को मिलेगा अपने एग्जामिनेशन में, या फिर हो सकता है कि इसी से डायरेक्ट सवाल आपको देखने को भी मिल जाए। तो दोस्तों ये बात ध्यान रखते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं। लेकिन उससे पहले बता दूं कि Unacademy पे आप सभी लोगों के लिए ऑफर्स हैं। और एक और बात कि एयर टू और भी ऐसे बच्चे हैं जो कि अंडर टॉप ट्वेंटी आए हैं और जिन्होंने अपनी प्रिपरेशन Unacademy के साथ करी है। देखिए दोस्तों, अगर आप लोग दो या फिर उससे ज़्यादा साल का कोई भी Subscription लेते हैं तो आप लोग को मिलेगा CSE Assure, जिसकी मदद से आपकी आपकी जो प्रिपरेशन है वो यूपी Unacademy करवाएगा जब तक आपका एग्जाम क्लियर नहीं होता तब तक। आप हमारा कोड यूज़ कर सकते हैं जो कि STUDY IAS। डाउट सॉल्विंग दोस्तों सेशन है आप लोगों के लिए, जीरो परसेंट की ईएमआई भी अवेलेबल है। और बाईस मई को दोस्तों सुबह ग्यारह बजे होगा आपका Unacademy का Ultra Combat, जो कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही मोड्स में आप लोग को देखने को मिलेगा। अब देखिए दोस्तों, बताया मैंने जैसे आपको कि थर्टीन्थ ऑफ मई 2022 को बनाया गया था 15th World Forestry Congress को। ओके, अभी मैं बता दूं कि Seoul के अंदर इस चीज़ को कंक्लूड करा गया। अभी उस टाइम पे आप कह सकते हैं इस कांग्रेस के टाइम पे ही एक नया यहाँ पे डिक्लेरेशन है जो कि बोलता है Seoul Forest Declaration, उसे अडॉप्ट करा गया। ये जो मैं बता दूं आप लोग को इवेंट है, ये इसका 15th edition था जैसे कि इसके नाम में भी लिखा है, और इसको होस्ट करा था by the South Korean government ने अपने Seoul के अंदर। तो देखिए दोस्तों, अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि आखिर World Forestry Congress क्या है। मैं बता दूं आप लोग को, World Forestry Congress जो है वो पाँच दिन का एक इवेंट होता है और इसे होस्ट करा जाता है by the Food and Agriculture Organization के द्वारा। मैं बता दूं दोस्तों, ये जो इवेंट है ये पिछले आप कह सकते हैं हर छः साल में ऑर्गेनाइज होता है, जिसका एम ये रहता है कि किस तरीके से हम लोग शेयर कर सकते हैं एनवायरमेंटल से रिलेटेड बातें, फॉरेस्ट रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हैं उनको, हमारे पूरे ग्लोब में जो दिक्कतें आ रही हैं उसके बारे में डिस्कस करने के लिए ये आप कह सकते हैं जो आइडियाज़ वगैरह हैं ये दिए जाते हैं। साथ ही दोस्तों आप कह सकते हैं काफ़ी सारे टॉपिक है जैसे कि biodiversity loss, climate change, desertification, इन सभी के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। जो प्रॉब्लम्स हैं उनको डिस्कस किया जाता है। और इसके साथ साथ इसी इवेंट के अंदर काफ़ी सारे सॉल्यूशंस भी हैं, उनको भी यहाँ पे बताया जाता है। जो भी लोग आप कह सकते हैं इस फील्ड में काम करते हैं तो वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई सॉल्यूशन तो देते ही हैं, उन सभी को भी यहाँ पे डिस्कस करा जाता है। पहली बार मैं बता दूं आप लोग को कब हुआ था ये, आप कह सकते हैं वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे, तो इन द ईयर 1926 पहला जो कांग्रेस था उसे हेल्ड करा गया था इटली के अंदर। और दोस्तों बता दूं आप लोग को कि जब से आप कह सकते हैं 1954 से FAO जो है वो हेल्प करता है कंट्रीज़ को कि वो इसे होस्ट करे और ऑर्गेनाइज करे इस इवेंट को।
अभी क्या कहता है आपका Seoul Forest Declaration? अभी रिसेंटली मैं बता दूं इसे अडॉप्ट करा गया और इसके हाईलाइट के बारे में बात करें तो यहाँ पे बात करी गई है इन्वेस्टमेंट इन लैंडस्केप और फॉरेस्ट रिस्टोरेशन के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं कि हमारे पूरे ग्लोब में आप जितना जितना भी खर्चा होता है उसके ट्रिपल करने की बात करी गई है। जितना हम लोग अभी तक ध्यान देते हैं उससे ट्रिपल ध्यान देने की बात करी गई है बाय द ईयर 2030 तक। ओके, हमें यहाँ पे जो भी हमारा इंटरनेशनल एग्रीड आप कह सकते हैं टारगेट है उसे कंप्लीट करना ही करना है। टारगेट है 2030 तक हमें यहाँ पे जो टारगेट्स दिए गए हैं वो कंप्लीट करने हैं और उनमें से एक है कि हम लोग जो हमारी इन्वेस्टमेंट है आप कह सकते हैं उसे ट्रिपल कर दें दुनिया भर में। अगर कुछ हाईलाइट के बारे में और बात करें तो यहाँ पे बताया गया है रिस्पॉन्सिबिलिटीज रिगार्डिंग फॉरेस्ट वगैरह, कोई उससे रिलेटेड बातें होगी। इंटीग्रेटेड यहाँ पे शेयर्ड यहाँ बातें करी गई हैं, काफ़ी सारे स्टेक होल्डर्स हो गए, सेक्टर्स हो गए इंस्टीट्यूशन के द्वारा। ओके, और कुछ यहाँ पे अचीवमेंट की बात करी गई है कि सस्टेनेबल फ्यूचर के लिए क्या किया जा सकता है। एक काफ़ी बड़ा दोस्तों एरिया है डिग्रेड फॉरेस्ट, उसे यहाँ पे रिस्टोर करने की बात करी गई है। डिक्लेरेशन हाईलाइट दोस्तों ये बताती हैं कि जो यहाँ पे अनहेल्दी प्लेनेट हमारा बनता जा रहा है, हमें इसको कैसे यहाँ पे आप कह सकते हैं हेल्दी बनाना है। कंजप्शन, प्रोडक्शन, सस्टेनेबिलिटी का, सस्टेनेबल जो चीज़ें हैं उनका पॉलिसीज़ दोस्तों कुछ यहाँ पे इंप्लीमेंट करी गई हैं कि जिससे हम लोग यहाँ पे एक ऐसा मैकेनिज्म दे सकते हैं कोई भी इनोवेटिव ग्रीन फाइनेंसिंग के बारे में। तो ये सब कुछ इस डिक्लेरेशन के अंदर बताया गया है और ये मैं बता दूं आप लोगों को काफ़ी बड़ा स्टेप है जो कि हमें यहाँ देखने को मिलता है। अगर दोस्तों जो बातें हैं इसके अंदर बताई गई हैं ये सही तरीके से आप कह सकते हैं इंप्लीमेंट होती हैं, ये बातें आप कह सकते हैं देश मानते हैं वगैरह, ये सब चलती हैं बातें, तो हमें आप कह सकते हैं कुछ सालों में ही काफ़ी बड़े चेंजेस देखने को मिलेंगे। अभी आप लोग को पता होगा भारत देश में तो हीट वेव इतनी बढ़ गई है कि आज तक इतनी आप कहते हैं गर्मी पड़ी ही नहीं है कहीं पर, पचास पचास डिग्री तक भी पहुंचने वाला है कहीं कहीं टेम्परेचर। तो, तो ये दिक्कतें क्यों आती हैं? इसी वजह से आती हैं क्योंकि हम लोग अपनी धरती का सही से ख्याल नहीं रख पा रहे हैं। अगर कुछ ऐसे डिक्लेरेशन आते हैं, मजबूर किया जाता है लोगों को, क्योंकि आदमी अपनी खुशी से करता है वो तो हमें समझ में आता है, पर अगर हम लोग थोड़ा प्रेशर भी और डालेंगे उन पर तो ज़रूर ऐसा चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। हमें खुद अपनी आंखों से देखना चाहिए कि हम कितने ज़्यादा मजबूर हो सकते हैं आगे, इसीलिए हमें यहीं से स्टेप उठाने चाहिए। ओके, अभी दोस्तों यहाँ पे इन्वेस्टमेंट पे बात करी गई है कि फॉरेस्ट रिस्टोरेशन के बारे में, कंजर्वेशन के बारे में, सस्टेनेबल यूज़ के बारे में। फॉरेस्ट बेस्ड यहाँ पे काफ़ी सारे सॉल्यूशन दिए गए हैं, जैसे कि स्मॉल होल्डर हो गए, फैमिली फार्मर्स, इंडिजीनियस पीपल्स हो गए, फॉरेस्ट कम्युनिटीज़, यूथ, विमेन वगैरह। एम्पावर करा जाएगा जो भी डिसीजन उनके द्वारा लिए जाएंगे उसको कि कैसे हम लोग फॉरेस्ट वगैरह को, सस्टेनेबल वैल्यू चेन को बढ़िया कर सकते हैं। डिक्लेरेशन दिखाया जाएगा दोस्तों कि शोकेस कर जाएंगे कि ह्यूमन की हेल्थ कैसी है। ओके, और ये बताया जाएगा कि हमारी हेल्थ जो है वो फॉरेस्ट से कैसे रिलेटेड है। बिल्कुल डिग्रेडेशन अगर होता है दोस्तों फॉरेस्ट का तो वो कितना ज़्यादा निगेटिव इंपैक्ट दे सकता है हेल्थ पे, वेलबींग पे हमारे ह्यूमंस की। तो हर जगह से आप कह सकते हैं रिलेटेड है। फॉरेस्ट बढ़िया रहेंगे दोस्तों तो ऑब्वियसली आप लोग भी खुश रहेंगे। देखिए लाइफ पे बहुत बड़ा, हमारे पूरी लाइफ स्टाइल पे बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा अगर हमारे फॉरेस्ट सही से रहते हैं तो ऑब्वियस सी बात है, मैं आपको बता रहा हूँ कि वो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि हमें हमारी लाइफ स्टाइल पे काफ़ी बड़ा असर जो है वो देखने को मिलेगा।
अभी दोस्तों अगर हम लोग पार्टनरशिप के बारे में बात करें तो सबसे पहले पार्टनरशिप आती है sustaining and abundance of forest ecosystem initiative. फिर दोस्तों हो गया आपका assuring the future of forest with integrated risk management mechanism, platform for R E D D plus capacity building. ये सारे दोस्तों पार्टनरशिप हैं और ये सब आप कह सकते हैं लिंक्ड रही हैं कांग्रेस के साथ। ओके, और यही एम है कि हम लोग कैसे यहाँ पे इंटरनेशनल कॉपरेशन को और पार्टिसिपेशन को बढ़ा सकते हैं। मेन यही दोस्तों, अगर सब लोग साथ मिलकर काम करेंगे तो हमें ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर आप कह सकते हैं कोई एक देश ही काम करता जाएगा तो मैं बोलूँगा इतना बड़ा कोई उसका असर नहीं आएगा, असर पड़ेगा ऑब्वियसली पड़ेगा, लेकिन अगर हमें काफ़ी बड़ा इंपैक्ट लाना है, पूरे धरती को बचाना है, तो हमें ज़रूर सबको साथ लेके चलना पड़ेगा। अभी आपको बताऊं कि किन लोगों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट करा था, आप कह सकते हैं इसी 15th World Forestry Congress के अंदर। तो बता दूं ये जो आप कह सकते हैं इवेंट था इसे अटेंड करा गया था बाय फॉरेस्ट ऑफिशियल्स, पूरी दुनिया भर के लोग आए थे, अलग-अलग लीडर्स आए थे, अलग-अलग आप कह सकते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, सिविक सोसाइटी के द्वारा हो गया, एकेडमिया के द्वारा। इस इवेंट के अंदर दोस्तों काफ़ी सारे स्पेशल इवेंट हुए थे। ओके, प्लीनरी सेशन हुआ था आपका, साइड इवेंट्स हुए थे, सब थीम सेशन थी इसकी, एग्जीबिशन था, नेटवर्किंग इवेंट्स थे दोस्तों, पोस्टर सेशन थे। तो ये सब कुछ इसके अंदर यहाँ पे हेल्ड हुआ था। ओके, आई होप दोस्तों कि अब आपको इस पूरी वीडियो में चीज़ समझ में आ गई होगी। आज की वीडियो के लिए इतना ही था। ओके, लेकिन अगर अभी कोई आपके डाउट रह गए हैं अभी तक तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। मिलते हैं दोस्तों, तब तक इस वीडियो के लिए इतना ही। Till then take care and have a nice day.